हम बात करेंगे कि Allahabad High court की जो परीक्षाएँ होनी है उसकी एग्ज़ाम डेट को लेकर लोग बहुत परेशान हैं, कब आएगी एग्ज़ाम डेट, कब होगा एग्ज़ाम। तो मोस्ट प्रोबेबली जैसे पहले से मैं बताता आ रहा हूँ, नवंबर लास्ट और दिसंबर फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होना है। इसके बाद बहुत से लोगों के डाउट कमेंट आ रहे हैं कि सर परीक्षा से कितने दिन पहले हमें पता चल जाएगा कि परीक्षा होने वाली है, कितने दिन पहले उसका नोटिस आ जाएगा, और इसके बाद परीक्षा से कितना पहले हमारा admit card आ जाता है या कितने दिन पहले exam City पता चल जाती है। और आखिरी क्वेश्चन है, स्टेज वन और स्टेज टू के बीच हमें कितना समय मिलता है तैयारी करने के लिए और कितने समय में स्टेज वन का रिजल्ट आता है। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में पता चलने वाली हैं और ये सारी चीज़ें बहुत सारे वीडियोज़ में मैंने अलग-अलग पहले भी बता रखी हैं, आज एक साथ इकट्ठी करके बता रहा हूँ क्योंकि एग्ज़ाम पास आ गया है। इसके अलावा जो भी आपको जानकारी चाहिए इस परीक्षा से संबंधित, जो भी आपके डाउट हैं सारे पे वीडियो पहले ही बनाए जा चुके हैं। तो मेरे चैनल पे इस संबंध में बहुत सारे वीडियो, चार पाँच साल से मैं इस भर्ती को कवर कर रहा हूँ, तो बहुत सारे वीडियोज़ हर डाउट पे बने हुए हैं, आप सर्च करके देख सकते हैं। दो हज़ार चौबीस में जितने भी वीडियो बने हैं दो हज़ार चौबीस की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, आपका हर एक डाउट दूर हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे कितने दिन पहले आ जाएगा परीक्षा का नोटिस, ठीक है। तो मैं इस चीज़ को लेके चल रहा हूँ, पिछली भर्तियों में जितने दिन पहले नोटिस दे रहा था हाईकोर्ट, वो चीज़ मैं कंसीडर करके चल रहा हूँ। तो इस संबंध में बता देना चाहूँगा कि, कि पहले देख लेते हैं exam City से संबंधित इंफॉर्मेशन जो एनटीए ने दो हज़ार चौबीस की ही नोटिफिकेशन में लिखा है। City intimation of candidate will be given five to seven days prior to the examination, ठीक है। यहाँ पर पाँच से सात दिन पहले आपका exam City बता दिया जाएगा, ऐसा नोटिफिकेशन में चैप्टर नंबर बारह में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन खोल के। इसके अलावा दूसरी चीज़ जो है, the admit card will be issued provisionally to the candidate two to three days prior to the examination subject to their satisfying eligibility criteria, ठीक है। दो से तीन दिन पहले की बात की जा रही है, ठीक है। दो से तीन दिन पहले आपके admit card इशू कर दिए जाएँगे और पाँच से सात दिन पहले आपका exam City पता चल जाएगा। इसका मतलब है कि अभी तक अगर नोटिफिकेशन एग्ज़ाम का नहीं आया है और इन चीज़ों का नोटिफिकेशन exam City का भी पाँच सात दिन पहले आता ही है, इसका मतलब अभी एग्ज़ाम में थोड़ा समय बाकी है, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ वो चीज़ जो बता रहा हूँ, पिछले दो तीन भर्तियों से मैं वॉच कर रहा हूँ कि कितने समय पहले नोटिस आता है। तो ये नोटिस आपका आता है जो पंद्रह से सत्रह दिन पहले नोटिस आता है, ठीक है। जैसा कि लास्ट टाइम नोटिस आया था छब्बीस ग्यारह को, ठीक है। लास्ट टाइम नोटिस जो आया था छब्बीस ग्यारह को और एग्ज़ाम शुरू हुए थे दस दिसंबर से, ठीक है। तो हमें जो है पंद्रह दिन के आसपास पहले ही नोटिस देखने को मिल जाता है। ये चीज़ मैंने जो नोटिफिकेशन में पढ़ा है, जो पिछले चीज़ों को मैंने फॉलो किया है, जैसा हाई कोर्ट करता आ रहा था पिछले एग्ज़ाम्स में, उससे बता रहा हूँ, बिल्कुल जेन्युइन आपको जानकारी दे रहा हूँ। इसमें कोई फ्रॉड या फेक चीज़ नहीं है कि मैं खुद से ही कुछ भी बता देता हूँ, आगे कुछ भी नहीं है, जो है रियल वो बता रहा हूँ। और एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर पहली बार वीडियो देख रहे हो। मोस्टली मेरे वीडियोस मेरे व्यूअर्स ही देखते हैं, वही व्यूअर्स बार बार देखते हैं, नए व्यूअर्स मेरे पास कम है, इसलिए रिक्वेस्ट करता रहता हूँ अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि इस भर्ती से जुड़ी हुई जितनी भी जेन्युइन जानकारी है और जितनी भी भर्ती की ज्वाइनिंग से संबंधित जानकारी है, ज्वाइनिंग के बाद जो प्रक्रियाएं हैं आपकी छुट्टी वगैरह लेने की क्या रहता है कैसे रहता है, वो सब इस चैनल पे आपको पता चल जाएगा। अब बात करते हैं स्टेज वन और स्टेज टू के बीच। तो स्टेज वन से और स्टेज टू के बीच आपका जो समय मिलना है वो होता है दो महीने का, ठीक है। आपको स्टेज वन और स्टेज टू के बीच जो समय मिलना है वो समय है दो महीने का, और इसी में आपको अपना स्किल टेस्ट वगैरह सब कुछ तैयार करना होता है। ग्रुप डी वालों को स्टेज में इसी बीच में स्टेज टू की भी तैयारी करनी होती है। इससे संबंधित एक दो वीडियो में पहले बना चुका हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि यहाँ पर दो चीज़ें मैं बता ही रहा हूँ तो एग्ज़ाम से संबंधित एक चीज़ और साथ में ही बता देता हूँ। जो लोग पहली बार मेरा वीडियो देखने आए उन्हें भी जानकारी मिल जाएगी। इसके बाद जो वीडियोज़ आएगी शायद वो आपकी छुट्टी से संबंधित आएगी कि इस नौकरी में छुट्टियां कैसे मिलती हैं, या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित आएगी। अगर बीच में कोई नई चीज़ नहीं आती है आयोग द्वारा या नया कोई मुझसे सवाल नहीं किए जाते हैं कमेंट्स में, तो मोस्ट प्रोबेबली आपका इन दो चीज़ों पे आपका अगला वीडियो आने वाला है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे चैनल के नए सदस्य बन जाइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाएँ ताकि मुझे पता रहे कि मैं जो काम कर रहा हूँ वो सही दिशा में है। Thank you for watching.